हाय गाइस, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Doubly Linked List की, जिसमें कि हम लोग पढ़ने वाले हैं Insertion एट द बिगिनिंग, यानी कि सबसे पहले कोई Node इंसर्ट करना हो तो कैसे करेंगे Doubly Linked List में। तो इसका इसका हम लोग लॉजिकल रिप्रेजेंटेशन पहले देखते हैं, देन हम लोग कोड में आएंगे। ओके, सो सबसे पहले देखिए ये हमारा लिस्ट है, Doubly Linked List है। आप लोग जानते होंगे Doubly Linked List ये क्यों है, क्योंकि इसमें दोनों तरफ से आप ट्रेवर्स कर सकते हैं, इसलिए ये Doubly Linked List है। Doubly Linked List के कुछ रूल्स आपको याद रखने पड़ेंगे, जैसे कि इसका जो फर्स्ट Node होता है उसके प्रीव पार्ट में नल होता है, जैसा कि आप यहाँ देख पाएंगे कि नल है, और इसका जो लास्ट Node होता है उसके नेक्स्ट पार्ट में नल होता है, और ये स्टार्ट पॉइंटर हमेशा फर्स्ट Node को पॉइंट करता है। ये सारी चीज़ें हम लोग जानते हैं। सो, बात कर रहे हैं हम लोग यहाँ की अगर ये एक Doubly Linked List है, यानी कि ये जो Node है Doubly Linked List में है, तो इसके बिगिनिंग में कैसे कोई Node इंसर्ट कर सकते हैं नया। सो, एक Node ये हमारा है, मान लीजिए हम लोगों ने एक नया Node किया है क्रिएट। अब इसको सिर्फ क्रिएट करने से काम नहीं होता, इसको आपको लिस्ट में कनेक्ट करना पड़ेगा सारे टर्म कंडीशन को फॉलो करते हुए, ठीक है। तो ये तो सिर्फ आपने Node बनाया है, लेकिन इसको आप कनेक्ट कैसे करेंगे देखिए। इसका एड्रेस है नए Node का, आपका एड्रेस है हंड्रेड। एक टेम्प नाम का पॉइंटर बनाते हैं जो कि आपके नए Node को पॉइंट करता है, यानी कि टेम्प के पास भी हंड्रेड है। टेम्प क्या है, एक पॉइंटर है। तो अब सबसे पहले आप क्या करते हैं कि इसके इन्फो पार्ट में अगर आपको कोई डाटा रखना है तो आप टेम्प पॉइंटर का यूज़ करके इसके इन्फो पार्ट में कोई भी डेटा इंसर्ट कर सकते हैं, डेटा रख सकते हैं। अब इसके प्रीव पार्ट में, ये जो नया Node है आपका, इसके प्रीव पार्ट में आप नल रखते हैं। क्यों? क्योंकि ये फर्स्ट Node होने वाला है, इस पूरे लिस्ट का फर्स्ट Node होने वाला है, और हम लोग जानते हैं कि फर्स्ट Node के प्रीव पार्ट में नल होता है, तो यहाँ हम लोग इसको नल बनाते हैं, प्रीव पार्ट को नल बना दिया हम लोगों ने। अब इसके नेक्स्ट पार्ट में क्या होता है, इसके नेक्स्ट पार्ट में इससे यहाँ जो Node होता है इसके बाद जो Node आएगा उस Node का एड्रेस होना चाहिए, ऐसा ये रूल है। तो यहाँ आपको 200 रखना है, यहाँ 200 इसके इसके नए Node के नेक्स्ट पार्ट में इससे इस Node के पहले वाले Node का आपको पहले वाले Node का एड्रेस जो वो यहाँ रखना है। तो यहाँ आपने रख दिया तो इससे ये इस तरीके से कनेक्ट हो जाता है, ठीक है। अब ये तो वन वे में कनेक्ट हुआ है, अब दूसरे वे में ये कनेक्ट होना चाहिए। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ जो नल है इसको हटाना पड़ेगा। क्यों हटाना पड़ेगा? एक तो ये Node अब पहला Node नहीं है, क्योंकि अब ये पहला Node नहीं है इसलिए इसके प्रीव पार्ट में नल नहीं होगा। इसके प्रीव पार्ट में क्या होगा, इसके प्रीव पार्ट में इसके आगे वाले Node का एड्रेस होगा, यानी कि यहाँ नल हटाकर आपको हंड्रेड करना है, जिससे कि ये इस तरीके से कनेक्ट हो जाए। तो इस तरीके से आप इंसर्ट करते हैं एक नया Node अपने Doubly Linked List में जो कि पहले से बना हुआ था।
अब इसको थोड़ा और डिटेल में समझते हैं कोड के साथ, ठीक है। एक और बात कि स्टार्ट अब इसको पॉइंट नहीं करेगा बल्कि अब इसको पॉइंट करेगा, बिकॉज स्टार्ट पॉइंटर जो है होता है हमेशा फर्स्ट Node को पॉइंट करता है, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। ओके, अब थोड़ा सा और डिटेल में जानते हैं, जैसे कि हमारे पास ये लिस्ट है मान लीजिए, ठीक है। इस लिस्ट के बारे में फिर से मैं आपको बता देता हूँ एक बार कि ये हमारा Doubly Linked List है, बिकॉज ये इधर से भी और इधर से भी दोनों तरफ से ट्रेवर्स कर सकता है। इसका इस Node का एड्रेस है 200, इस Node का एड्रेस है 300, और ये चूँकि फर्स्ट Node है इसलिए इसके प्रीव पार्ट में नल है, और ये फर्स्ट Node का एड्रेस हमेशा स्टार्ट पॉइंटर के पास होता है। स्टार्ट पॉइंटर हमेशा फर्स्ट Node को पॉइंट करता है, ठीक है। और इसके नेक्स्ट पार्ट में हर एक Node के नेक्स्ट पार्ट में उसके आगे वाले Node का एड्रेस होता है, और लास्ट Node के नेक्स्ट पार्ट में नल होता है, बिकॉज इसके आगे कोई Node नहीं है। अब हमें करना यह है कि हमें यहाँ एक Node इंसर्ट करना है, तो कैसे करेंगे? तो सबसे पहले तो आपको एक Node बनाना पड़ेगा। Node बनाने का कोड हम लोगों ने डिस्कस, डिस्कस किया हुआ है। ये एक Node को रिप्रेजेंट करता है, तो इस कोड के थ्रू हम लोग एक Node बना लेते हैं, ठीक है। लेकिन इस Node का अभी तक मेमोरी एलोकेशन नहीं हुआ, ये सिर्फ Node बना है, इसका मेमोरी जो रिजर्व होना चाहिए वो अभी तक हुआ नहीं, वो मेलॉक के साथ, मेलॉक के थ्रू किया जाता है। ओके, सो Node हमारा आ गया है, इसमें कि तीन पार्ट है, प्रीव, नेक्स्ट और इन्फो, ठीक है। तो एक टेम्प नाम का पॉइंटर बनाते हैं हम, और टेम्प नाम के पॉइंटर में नया जो हमारा Node बना है उसके लिए हम लोग साइज ऑक्यूपाई करते हैं। तो जो भी साइज है वो टेम्प में जा रहा है, इसका मतलब ये है कि, कि नए Node का जो एड्रेस है वो 100 है मान लीजिए, तो इसको पॉइंट करेगा टेम्प। ये हमेशा टेम्प जो है वो नए Node को करेगा, क्योंकि इसका जो भी साइज है वह यहाँ है, जो भी एड्रेस है वह यहाँ है, टेम्प पॉइंटर के पास है, ठीक है। इसीलिए, और इसीलिए हम लोगों ने टेम्प को बनाया। नए Node का एक पॉइंटर आपको बनाना पड़ेगा जो कि इसको हमेशा पॉइंट करेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आप टेम्प पॉइंटर का यूज़ करके इस तरीके से टेम्प एरो इन्फो, इसको एरो नहीं बोलते हैं लेकिन हम लोग यहाँ सिंप्लिसिटी के लिए एरो बोलेंगे, temp arrow info equal to लिखते हैं। इसका मतलब आप जो भी यहाँ लिखते हैं इक्वल में, ये डाटा यहाँ जाकर इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट लाइन ऑफ कोड आप लिखते हैं टेम्प एरो प्रीव। क्यों? क्योंकि हमें यहाँ नल करना है, क्योंकि ये हमारा फर्स्ट Node होने वाला है। तो इसको फर्स्ट Node बनाने के लिए इसके प्रीव पार्ट में आपको नल रखना पड़ेगा। तो उसके लिए आप ये कोड लिखेंगे prev sorry temp arrow prev equal null. तो यहाँ से प्रीव हटेगा और नल आ जाएगा। उसके बाद आप temp arrow next, temp arrow next equal start लिखते हैं। ये लिखने से क्या होता है और ये क्यों लिखा जाता है? देखिए temp arrow next, temp arrow next, यहाँ आपने लिखा हुआ स्टार्ट, क्यों? क्योंकि ये आपका फर्स्ट Node होने वाला है और इसको और इसको लिंक करने के लिए ये ज़रूरी होता है कि इस Node के पास, इस Node के नेक्स्ट पार्ट के पास इसका एड्रेस यहाँ होना चाहिए। जिस तरीके से इस Node के नेक्स्ट पार्ट में इसका एड्रेस है, इसका यानी कि इसके आगे वाले का Node का एड्रेस, उसी तरीके से इस Node के नेक्स्ट पार्ट में भी इसके आगे वाले Node का एड्रेस होना चाहिए। इसीलिए हम लोगों ने ये लाइन ऑफ कोड लिखा हुआ है जो कि कहता है कि टेम्प एरो नेक्स्ट में, यानी कि ये कहता है कि टेम्प एरो नेक्स्ट में आपको लिखना है स्टार्ट, और स्टार्ट के पास पास क्या है, स्टार्ट के पास है 200, क्योंकि स्टार्ट अभी इसको पॉइंट कर रहा है और इसका एड्रेस क्या है 200, तो इसकी ये कह रहा है कि स्टार्ट के पास 200, तो ये कह रहा है कि temp arrow next start, start यानी कि 200, यानी कि यहाँ नेक्स्ट हटाकर आप क्या कर दो, नेक्स्ट हटाकर आप यहाँ लिख दो 200, जिससे कि ये इससे लिंक हो जाए। इतना समझ में आ गया। अब नेक्स्ट क्या कहता है कि स्टार्ट प्रीव इक्वल टेम्प करना है। अब स्टार्ट प्रीव इक्वल टेम्प का मतलब क्या होता है, चलिए देखते हैं। Start arrow prev equal temp करना है। टेम्प यहाँ टेम्प के पास क्या है, टेम्प के पास 100 है। क्यों? क्योंकि ये इसको पॉइंट करता है और इसका एड्रेस 100 है, तो टेम्प के पास क्या है 100। तो ये कह रहा है अल्टीमेटली कि आप यहाँ 100 कर दो, यानी कि स्टार्ट प्रीव, स्टार्ट इसको पॉइंट करता है, स्टार्ट का प्रीव ये है। तो यहाँ क्या कह रहा है कि आप नल को हटाओ, नल को हटाओ और नल को हटाकर क्या कर दो, 100 कर दो, जिससे कि ये इससे लिंक हो जाए। तो इससे क्या होता है, इस सारे इस, इस ये जो सारी प्रोसीजर हुई, इससे क्या हुआ कि यहाँ 200 आने से ये इससे लिंक हो गया इस तरीके से, और यहाँ 100 आने से ये इससे लिंक हो गया। और जो टर्म कंडीशन है Doubly Linked List का कि इस Node के नेक्स्ट पार्ट में इसके आगे वाले Node का एड्रेस होना चाहिए और इस Node के प्रीव पार्ट में इसके पहले वाले Node का एड्रेस होना चाहिए। तो ये टर्म कंडीशन अभी यहाँ फुलफिल हो रहा है, तो हम लोग कह सकते हैं कि ये पूरा लिस्ट जो है Doubly Linked List में है। सभी Node में इसी तरीके से रूल टर्म कंडीशन अप्लाई होते हैं, जैसे कि इस Node के प्रीव पार्ट में इसके पहले वाले Node का यानी कि इसके इस वाले Node का एड्रेस होता है यहाँ 200, यहाँ इसका एड्रेस 200 है तो इसको यहाँ रखना है। इसके अगर आगे अगर कोई Node होता तो उसका एड्रेस इसके नेक्स्ट पार्ट में रखना होता है, इसका प्रीव का उसके प्रीव में इसका एड्रेस रखना पड़ता है। आई होप कि आप लोगों को कन्फ्यूजन हो, नहीं हो रहा होगा। ये बेसिक स्टफ है जो कि हम लोगों ने इंट्रोडक्शन में ही देखा होगा, मगर फिर भी मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ। अब एक और लाइन ऑफ कोड है, मैं इसको सबसे पहले हटा लेता हूँ, मिटा देता हूँ इसको, ठीक है। एक और लाइन ऑफ कोड है जो कि कहता है कि आपको क्या करना है कि स्टार्ट इक्वल टेम्प करना है। Start equal temp, start equal temp मतलब स्टार्ट के पास अभी 200 है, लेकिन आपको अब क्या करना है, स्टार्ट को क्या कर देना है, टेम्प कर देना है, यानी कि स्टार्ट इक्वल 100 कर देना है। तो इससे कि स्टार्ट अब इसको नहीं पॉइंट करके इसको पॉइंट करेगा। क्यों ऐसा करना है, क्योंकि स्टार्ट पॉइंटर जो होता है वह हमेशा फर्स्ट Node को पॉइंट करता है, और हम अब हमारा फर्स्ट Node ये नहीं है बल्कि ये है, इसीलिए स्टार्ट इसको पॉइंट करना चाहिए। सो गाइज ये पूरा कोड है insertion at the beginning in doubly linked list, और उसका जो लॉजिकल आप जिस तरीके से समझ सकते हैं, मुझे उम्मीद है कि आपको ये इंसर्शन समझ में आया होगा, बिगिनिंग में कैसे इंसर्ट करते हैं। बाकी और अच्छे तरीके से इसको हम लोग देखेंगे जब हम लोग इसका प्रैक्टिकल एग्जाम्पल करेंगे तब पूरे कोड के साथ कोड ब्लॉक्स में।
ठीक है, और अच्छे तरीके से इसको समझेंगे। लेकिन ये चीज़ आपको बेसिक, ये जो मैंने बताया ये आपको याद होना चाहिए, तभी आपको वहाँ कोड समझ में आएगा, अदरवाइज़ नहीं आएगा। क्योंकि इतनी डिटेल में तो कम से कम हम वहाँ कम से कम हम वहाँ बात नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वहाँ हमें Insertion के सभी ऑपरेशन करने हैं, insertion at the beginning, at the end, at the nth position, traversing, ये सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। ओके, सो इतनी डिटेल में बात नहीं हो पाएगी, बट ये आपको कॉन्सेप्ट क्लियर रखना है। अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट के थ्रू मुझे पूछ सकते हैं, जरूरत पड़ती है तो हम लोग फिर से इसको डिस्कस करेंगे। आप मुझे फेसबुक में, ट्विटर में, व्हाट्सएप में कहीं भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं इसके regarding. Thanks for watching this video.